योगी साहब काम कर तो रहे हैं, मगर लखनऊ में हमें काम करते हुए ज़्यादा नहीं दिख रहा।
2022 में अखिलेश की सरकार कुछ ज़्यादा ही उनका बोलबाला चल रहा है 2022 में, और उम्मीद है कि इस बार अखिलेश ही की सरकार होगी 2022 में। और इससे पहले ने उन्होंने बहुत काम भी किया है।
इधर लूट नहीं रहे हैं, तेल देखो कहाँ जा रहा है। सिलेंडर की सब्सिडी आ रही थी वो भी बंद हो गई आना।
तेल सस्ता तो किया था 15।
हाँ सस्ता, 4 रुपए में कुछ भला होता है।
खून एक ही है, मुस्लिम हिंदू सब एक ही खून है, कोई अलग नहीं है। दोनों के लिए संभावना एक निगाह से देखते हैं, ठीक है। तो इसलिए जो गरीबी हट जाए, जो नीचे एक मतलब भूखा मरता है उसको एक टाइम रोटी मिल जाए, यही बड़ी बात है।
एक भाषण उनका है कि मंदिर मस्जिद, सिर्फ मंदिर मस्जिद का निर्माण लेके वो चुनाव जीतते हैं। ये हिंदू मुस्लिम को लड़ाना चाहते हैं।
Limra News, हम दिखाते हैं सच। देश प्रदेश की सच्ची खबरों के लिए देखते रहिए Limra News.
नमस्कार, मैं अंकित तिवारी, Limra News देख रहे हैं आप। जैसा कि 2022 विधानसभा चुनाव करीब है, जिसको लेकर राजनीतिक उठापटक शुरू हो गई है। कोई नेता इस पार्टी में तो कोई नेता उस पार्टी में। ऐसे में सारी पार्टियां दमखम दिखा रही हैं। जनता को रुझाने के लिए अपनी वादों की किताब पब्लिश करने लग गई हैं। ऐसे में इस बार जनता क्या क्या मूड है, जनता इस बार किसे सीएम की कुर्सी पे बिठाएगी, किसे सत्ता से बेदखल करेगी, चलिए जानते हैं। 2022 विधानसभा चुनाव करीब है, इस बार किसका माहौल बनता दिख रहा है, कौन आ रहा है 2022 में?
सर 2022 में तो अब हमको अखिलेश की भैया आना चाहिए, क्योंकि उनकी हमको सही लग रहा दिख रहा है।
क्यों योगी आदित्यनाथ के काम नहीं सही लगे, क्या
काम सही लगे क्या? उन्होंने जो भी किया है अपने साथ उन्होंने सही किया है, लेकिन उन्होंने हम जनता के साथ कुछ नहीं किया है। उन्होंने अपने साथ बहुत अच्छा किया है, लेकिन हम जनता के हिसाब से उन्होंने कुछ भी सही नहीं किया है। अब
क्या चीज़ें नहीं सही की, क्या चीज़ें नहीं
अखिलेश भैया आना चाहिए। अखिलेश भैया आएंगे तो ही काम सही बनेगा। मुझे अखिलेश सरकार चाहिए, और जितने भी जो यहाँ पे यहाँ सब अखिलेश ही सब मांग रहे हैं।
तो इस बार मुद्दे क्या होने चाहिए 2022 में, जनता के मुद्दे क्या होने चाहिए? जैसे आपने कहा जनता के हित में काम नहीं हुआ, तो क्या मुद्दे होने चाहिए जनता के लिए?
जो सर योगी सरकार में जो भी देखो वही एक भाषण उनका है कि मंदिर मस्जिद, सिर्फ मंदिर मस्जिद का निर्माण लेके वो चुनाव जीतते हैं। ये हिंदू मुस्लिम को लड़ाना चाहते हैं। हम ये नहीं चाहते, हम सब हिंदू मुस्लिम सिख सब ईसाई सब भाई भाई हैं, और यही होना चाहिए। हिंदुस्तान का ये एक परचम है, ये हिंदू मुस्लिम सिख हम सब आपस में भाई भाई। लेकिन ये लोग ऐसे हैं कि हम इसको नहीं चाहते हैं। हम अखिलेश भैया की सरकार चाहते हैं, हम सब ही अखिलेश सरकार चाहते हैं। Thank you sir.
जैसा कि हम कुछ और लोगों से ही बात करते हैं। जी भाई, किसका माहौल बनता दिख रहा है 2022 में? कौन आ रहा है, किसको लाने का मूड बना रहे हैं?
अभी कुछ भी नहीं कहा जा सकता, अभी कुछ भी नहीं।
कुछ भी नहीं कहा जा सकता।
जब
लेकिन सारी पार्टियां तो दमखम दिखा रही हैं, चुनावी रैलियां कर रही हैं और अखिलेश यादव के जो रथ यात्रा निकाल रहे हैं उसमें जन सैलाब भी उमड़ रहा है। ऐसे में
वो देखिए चुनाव आ रहा है तो वो तो अपना सब दिखाएंगे ही दिखाएंगे।
हाँ, तो इस बार जनता क्या मूड बना रही है?
अब ये तो नहीं, ये तो जनता ही जो है, जनता ही इसका जो है डिसीजन लेगी जब मौका आएगा तभी।
जनता का नहीं तो फिर भी काम कैसा लगा योगी आदित्यनाथ का?
नहीं, काम तो योगी आदित्यनाथ का ठीक ही लगा जी।
ठीक लगा। तो क्या काम के हिसाब से क्या कहेंगे योगी आदित्यनाथ को, वापसी कर रहे हैं क्या कुछ है?
अभी कुछ नहीं कहा जा सकता है, अभी कुछ नहीं कहा जा सकता है क्योंकि
कुछ नहीं कहा जा सकता। तो फिर भी कुछ तो कहेंगे, कुछ तो कहेंगे। कितने नंबर देंगे योगी आदित्यनाथ को काम को लेकर? योगी आदित्यनाथ के काम को देखते हुए कितने नंबर देंगे?
तो 50% तो देना ही चाहिए जी।
50% देने चाहिए। और अखिलेश यादव ने जिस तरह से अपने कार्यकाल में काम किया उनको कितने नंबर देंगे?
50% उनको भी जाता है, काम उन्होंने भी बढ़िया किया।
तो मतलब कड़ाके की टक्कर है दोनों की टक्कर।
लड़ाई, जी हाँ, लड़ाई दोनों लोग की है जी हाँ, लड़ाई दोनों लोग।
हाँ, ऐसे में देखा जाए इस बार तो छोटे दल भी आ रहे हैं, आम आदमी पार्टी भी आ रही है, ओवैसी भी आ रहे हैं, तो ये भी कहा जा रहा है कि वोट कटेंगे, क्या कुछ है?
हाँ, कुछ तो कट ही सकता है। अब ये तो राजनीतिक बातें हैं, अंदर की बातें हैं, और डिपेंड तो करता है जनता के ऊपर, वो किधर जाती है।
क्या कुछ माहौल बनता दिख रहा है? क्या माहौल बनता दिख रहा है?
देखिए अभी कुछ नहीं, अभी तो मान के चलिए कि अभी 2 पे 2 चल रहा है मामला, अभी 2 पे 2 है।
अभी माहौल नहीं बनना है। हाँ, जैसा कि कुछ और लोग मौजूद हैं, इनसे जानेंगे क्या कुछ माहौल बनता दिख रहा है, कौन आ रहा है 2022 में, किसका माहौल बनना है?
यहाँ पे तो अभी तक ज़्यादातर पब्लिसिटी ये है कि मुलायम सिंह के जो साहबजादे हैं अखिलेश उनका ज़्यादा जोर चल रहा है।
हाँ जी, हाँ।
हम लोग यही चाहते हैं कोई भी सरकार आए यहाँ पे, विकास अच्छा करे, काम अच्छा करे। जैसे आपने कहा सुना था सबका साथ सबका विकास, तो उसके बाद नफ्सा नफ्सी जो पैदा हो रही है ये सब नहीं होना चाहिए। आए कोई भी और भेदभाव ना करे, जो मुसलमान, हिंदू, सिख, ईसाई सब साथ में रहें, हम लोग ये चाहते हैं। कोई सरकार आए काम अच्छा करे और देश का विकास हो, हमारे लखनऊ का भी। हम लोग यही चाहते हैं, बस कोई भी सरकार आए।
कामकाज कैसा लगा योगी आदित्यनाथ का जो कार्यकाल रहा, क्योंकि कार्यकाल अब खत्म होने की कगार पे है, तो कैसा कामकाज लगा योगी आदित्यनाथ का?
योगी साहब काम कर तो रहे हैं, मगर लखनऊ में हमें काम करते हुए ज़्यादा नहीं दिख रहा। जैसे जो यहाँ पे जो काम छूटा हुआ था वो वैसा ही है, जो अखिलेश ने काम किया था वो वैसे ही दिख रहा है।
तो मतलब लखनऊ की जनता नहीं खुश है इनसे।
कुछ काम किया होगा हम लोग ने देखा नहीं हो सकता ये होगा, मगर हमारे जो पब्लिक है बहुत परेशान हो गई। एक तो लॉकडाउन से परेशान, उसके बाद जब से ये आए हैं कभी हिंदू कभी मुसलमान, ये सब बातें अच्छी नहीं है। हम लोग चाहते हैं सब भाई मिल कर रहें, चाहे वो हिंदू हो चाहे मुसलमान हो,
और जिस तरह के नारे दिए गए हैं, सबका साथ सबका विकास।
सबका साथ सबका विकास, सबका साथ सबका विकास अगर करके चलेंगे ये तो इंशाल्लाह फिर आ सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं। नहीं तो फिर अखिलेश ज़्यादा दिख रहा है।
सत्ता परिवर्तन का मूड बन रहा है धीरे धीरे।
नहीं, सत्ता परिवर्तन पब्लिक जो है, एक तो यहाँ पे लखनऊ शहर में, यूपी में 5 साल के बाद कोई भी हो मुख्यमंत्री, उसको भी पब्लिक पलट देती। अगर आपका काम अच्छा रहेगा तो आपको फिर बुलाएगी। अगर योगी साहब का काम अच्छा लग रहा है सबको तो फिर आए, कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग खुश रहेंगे। अगर वो भेदभाव करेंगे या नफरा नफरी करेंगे, अपना पराया करेंगे तो फिर नहीं आ पाएंगे यहाँ। ये यूपी है, यूपी की पब्लिक सब जानती है। Okay, thank you.
हाँ भाई, किसका माहौल बनता दिख रहा है 2022 में? कौन आ रहा है?
योगी सरकार।
योगी सरकार।
हाँ।
कैसे कामकाज लगे योगी आदित्यनाथ?
योगी जी के अच्छे कामकाज हैं।
अच्छे कामकाज।
हाँ
जी। हाँ भाई, किसका माहौल बनता दिख रहा है 2022 में?
2022 में किसका
किसका माहौल बनता दिख रहा है?
साइकिल। साइकिल नहीं, साइकिल। हाँ, साइकिल ही है ज़्यादातर तो।
योगी आदित्यनाथ का काम नहीं सही लगा क्या?
काम तो सही है, काम तो सही करा फिर भी, लेकिन मतलब जो हिसाब से वो साइकिल करती है काम, मतलब अखिलेश यादव, उस हिसाब से नहीं किया।
हाँ, मतलब संतुष्ट नहीं है काम से।
जी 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 बिल्कुल।
चलिए चलिए, कोई नहीं। जी दादा, किसका माहौल बनता दिख रहा है 2022 में? कौन आ रहा है?
मतलब कहने ये हर बार एक मौका हर एक को देना चाहिए।
हाँ,
बस खत्म बात।
मतलब सत्ता परिवर्तन का मूड बना रहे हैं।
हम क्या बना रहे हैं? हम तो कोई बात कह दी कि एक बार मौका सबको दो, एक बार। किसने हम क्यों बताएंगे?
किसको मौका देंगे? आम आदमी पार्टी आ रही है तो उसे मौका दे रहे हैं।
हम जनता चाहिए, जनता चाहेगी उसको मौका मिलेगा। जनता हमें क्या, नहीं, हम जनता नहीं है, हम एक आदमी
जनता ही तो आप हैं। आप सीनियर सिटीजन है आप कोई। हाँ दादा, क्या क्या माहौल बनत दिखाते है?
हाँ भैया, माहौल तो भैया ये सरकार तो हमें तो लग रहा है अब जाने वाली है, बस।
क्या क्या माहौल बनत दिखाते है? जाने वाली है तो क्या क्या फिर वापसी क्या क्या करो तो कोई दूसरा आएगी?
जी हाँ। जी, वापसी अपने पुरानी जो सरकार थी वही आएगी फिर।
अखिलेश की बात की जा रही है।
जी हाँ।
योगी आदित्यनाथ के काम नहीं सही लाग।
अब भैया काम क्या सही लग रहा है? अब हम लोग लेबर आदमी भूखों मर रहे हैं, यही काम सही लगा।
सबका साथ सबका विकास।
हाँ, वही बता रहे हैं। हिस्से हिस्से पे एक मुश्किल से 1 बीघा कच्ची ज़मीन नहीं होगी और मजदूरी लग नहीं रही, काम करने जाते हैं।
तो फ्री राशन नहीं मिलता है?
कुछ नहीं मिलता हमको, न राशन मिलता है न रुपए मिलते हैं, कुछ भी नहीं मिलता है।
किसान निधि नहीं मिलती?
कुछ भी नहीं मिलता।
और वो शौचालय?
कुछ भी नहीं मिला अभी।
कॉलोनी?
कुछ भी नहीं मिला अभी।
गैस सिलेंडर?
कुछ भी अभी नहीं मिला।
मतलब कोनो सुविधा नहीं मिली?
जी हाँ, नुसरत अली मेरा नाम है, इस नाम से आप अकाउंट में हमारे उसमें सब में चेक कर सकते हैं, हमारे आधार से चेक कर सकते हैं, हमको कुछ भी नहीं मिला आज तक।
मतलब सत्ता परिवर्तन का मूड बना।
जी हाँ, हम उनसे कायल नहीं है।
हमारी पुरानी सरकार फिर सही थी हमारे लिए।
हाँ भाई, किसका माहौल बनता दिख रहा है, कौन आ रहा है?
हम योगी सरकार को जिता रहे हैं, हम हरदोई जिला में रहते हैं।
हाँ।
और योगी जी को ही जिताएंगे।
क्या काम सही लगे इनके?
योगी जी के सारे काम जो भी हैं सब अच्छे हैं।
हाँ।
हमारे उधर जो है सब अच्छा काम कर रहे हैं और योगी जी से बड़ी सरकार कोई नहीं आई है और आएगी योगी सरकार ही।
चार काम बता दीजिए योगी आदित्यनाथ के।
योगी सरकार सब गुंडागर्दी सब खत्म हो रही है, हर सब खत्म हो रहा है। योगी सरकार सड़कें अच्छी बना रहे हैं, काम भी अच्छे कर रहे हैं, और क्या चाहिए? राशन फ्री मिल रहा है, घर घर बैठे सबको राशन मिल रहा है। हमारे उधर ऐसा इंसान है जिसको राशन ना लैट्रिन बाथरूम सबको हर चीज़ मिल रही है। योगी सरकार फिर आएगी और फिर आएगी, 3 बार कह रहे योगी सरकार, योगी सरकार,
योगी सरकार आएगी।
हाँ, योगी सरकार। हमारे जितना है हरदोई जिला सब योगी सरकार का सपोर्ट करती है।
सब बोल रहे हैं कि अखिलेश आएगी क्योंकि जो रथ यात्रा कर रहे हैं वो जन सैलाब। हाँ भाई, क्या बोल रहे हैं?
अखिलेश आएंगे।
अखिलेश आएगी, ये बोल रहे हैं योगी आदित्यनाथ आएगी।
जो बोल रहा बोलने तो बोलने।
तो क्या वजह है कि योगी आदित्यनाथ काम बढ़िया लगे सारे काम?
हम योगी सरकार है, योगी सरकार को लाएंगे हरदोई फिर 2022 योगी सरकार।
मतलब सारी पार्टियां बोल रही हैं, कह रही हैं अखिलेश यादव तो जगह जगह पोस्टर लगा दिए हैं कि हम वापसी कर रहे हैं, आ रहे हैं फिर से।
बीजेपी सरकार 2022 में आएगी, आएगी, आएगी।
जी भाई, 2022 विधानसभा चुनाव करीब है, किसका माहौल बनता दिख रहा है, कौन आ रहा है 2022?
2022 में जैसा कि मेरी जहाँ तक नज़रें हैं, मुझे जहाँ तक समझ में आ रहा है कि 2022 में अखिलेश की सरकार कुछ ज़्यादा ही उनका बोलबाला चल रहा है 2022 में, और उम्मीद है कि इस बार अखिलेश ही की सरकार होगी 2022 में। और इससे पहले ने उन्होंने बहुत काम भी किया है और बेहतर तरीके से सरकार भी उन्होंने अपनी चलाई है, इसलिए मुझे तो पूरा यकीन है कि 2022 में इस बार अखिलेश की सरकार ज़रूर आएगी।
योगी आदित्यनाथ के काम नहीं सही लगे, क्या वजह?
योगी, देखिए, बाबा के काम तो बाबा ही वाले थे, इसलिए उनका जो काम था उन्होंने अपने तरीके से काम किया है, लेकिन जनता जो चाहती थी उस तरीके से बाबा ने काम नहीं किया है। इसलिए जिस तरीके से जनता चाहती थी अखिलेश की सरकार में उस तरह उनकी सरकार हुई है और उन्होंने वैसा काम किया है। इसलिए हम चाहते हैं और कि दोबारा 2022 में अखिलेश ही की सरकार हो।
नहीं, आप युवा हैं तो इस बार मुद्दे क्या होंगे आपके चुनाव को लेकर, मुद्दे क्या होंगे, किन मुद्दों पे वोट डालेंगे आप?
हम तो भाई इसी मुद्दे पे वोट डालेंगे कि देश विकास करे, विकास की ओर बढ़े, देश तरक्की करे, मतलब बेरोज़गारी देश से दूर हो। हमारी तो यही सोच है, हम यही चाहेंगे। इसलिए हम युवा लोग हैं, हमको तो रोज़गारी चाहिए, बेरोज़गारी तो चाहिए नहीं। इसलिए हम चाहेंगे कि जो बेरोज़गारी देश से भगाए उसकी सरकार होनी चाहिए।
हाँ, सत्ता परिवर्तन का मोड़ बना हुआ है।
जी एकदम।
जी भाई, किसका माहौल बनता दिख रहा है, कौन आ रहा है 2022 में?
अरे अखिलेश जी को आना चाहिए और किसको आना चाहिए?
कहा योगी आदित्यनाथ के काम नहीं सही लगे, क्या वजह है?
काम क्या सही लगे हैं, देख तो रही हैं।
हाँ,
फिर अब
फ्री राशन दे रहे हैं, फ्री वैक्सीन दे रहे हैं और रोजगार 4.5 लाख रोजगार दे दिया है, क्या कमी रह गई?
रोजगार तो दे रहे हैं वो ठीक है, और इधर लूट नहीं रहे हैं।
हाँ,
तेल देखो कहाँ जा रहा है, सिलेंडर की सब्सिडी आ रही थी वो भी बंद हो गई आना।
किसमें लूट रहे हैं? अच्छा, अभी तेल सस्ता तो किया था 15 रुपये।
कहाँ सस्ता, 4 रुपये में कुछ भला होता है?
हाँ,
यहाँ 5 रुपये तो मसाला खा के थूक देता है इंसान, 10 रुपये का खाते नहीं है तो क्या हुआ, मगर लोग खाते 5 रुपये मसाला खा के थूक देते हैं।
महंगाई मुद्दा रहेगा 2022 में।
महंगाई बहुत मुद्दा है, और देख रहे हो फिर कर्फ्यू लग गया नाइट का।
अगर जो गरीब का सहायता करता है वही हमारे लिए भगवान है, ठीक है।
हाँ,
जो हर इंसान को समझता है, सड़क से लेके रिक्शा चलाने वाला, ऑटो चलाने वाला, जो एक पेट का रोटी देने वाला, वही हमारे लिए भगवान है, वही सत्य है हमारा।
हम्म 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 हम्म
हमारे लिए तो सब बराबर है, चाहे योगी आए चाहे अखिलेश भैया आए।
हम्म।
अगर
योगी आदित्यनाथ तो मतलब गरीबी स्तर को, गरीबी हटाने के लिए लगातार काम कर रहे, कह रहे हम फ्री राशन दे रहे हैं, गरीबों तक राशन पहुंच रहा है, फ्री सिलेंडर दिया, फ्री वैक्सीन दिया।
पहुंच रहा है, पहुंच रहा है, पहुंच रहा है, सिलेंडर भी पहुंच रहा है, राशन भी पहुंच रहा है, देहात में गांव में सब फ्री पहुंच रहा है।
हाँ हाँ, और शौचालय कॉलोनी।
और सब शौचालय कॉलोनी तो ये सब कॉलोनी तो बहुत दिया है, लेकिन शौचालय किसी को मिला है किसी को नहीं मिला है, ये चीज़ गौर करना चाहिए।
हाँ हाँ, क्या वजह है नहीं मिला, क्या वजह है?
अब ये ऊपर वाले जानते हैं, मतलब कर्मचारी जो वो जानते हैं, गरीब तो क्या प्रधान को पकड़ेगा या अपने सभासद को पकड़ेगा।
हाँ हाँ,
सही बात।
गलत कह रहे हैं भैया?
मैं तो योगी आदित्यनाथ तो बोल रहे हैं हमारे कार्यकाल में घूसखोरी खत्म हो गई है, पहले दलाली चलते थे।
नहीं, ये तो हो गई। देखो, जो खून एक ही है, मुस्लिम हिंदू सब एक ही खून है, कोई अलग नहीं है, दोनों के लिए संभावना एक निगाह से देखते हैं, ठीक है।
हाँ हाँ
तो इसलिए जो गरीबी हट जाए, जो नीचे एक मतलब भूखा मरता है उसको एक टाइम रोटी मिल जाए, यही बड़ी बात है।
हाँ।
आज के माहौल में इस टाइम ऐसा माहौल चल रहा है। अरे एक ऐसा था लॉकडाउन लगा था कि जो भूखन मर गए 20-20 दिन 10-10 दिन में यहाँ तक ख़त्म भी हो गए, लड़की तक लड़का तक। जिसके घर में 10 रुपये ने उससे पूछो क्या हाल है, जो डेली कमाने वाला मजदूरी करने वाला है उससे पूछो क्या हाल है, उसका कैसे घर के रोटी चलता है, कैसे क्या होता है, वो उसके ऊपर बीतता है।
हम्म हम्म
वो दिन दिन ऐसे रोता है कि हाँ ये कैसा मेरे भगवान कैसा घड़ी आ गया। लेकिन फिर भी सुधार लाए हैं और ऐसे लाते रहें। हम ये चाहते हैं कि बस गरीब की रोटी पहुँचे बस।
हम्म। तो मतलब फिर से योगी आदित्यनाथ मतलब काम अच्छा किए हैं योगी आदित्यनाथ।
ये भी अच्छा किया वो भी किया है, हम किसी का विरोध नहीं करते हैं, लेकिन हमारा कहने वाला जो गरीब का ख्याल करेगा वही सफल होगा।
हाँ। हम्म। तो वापसी
उसी को मिलेगा, हाँ, उसी को मिलेगा वोट, ये आप समझ लीजिए।
वापसी कर रहे हैं योगी आदित्यनाथ? जैसा कि आपने देखा, हमने जनता से बात की, जनता का मन खंगोला कि जनता इस बार किसे सत्ता में बिठाएगी, किसे सत्ता में बेदखल करेगी। ऐसे में जनता ने अपने मन की बात बताई। ऐसे में देखना यह होगा कि जनता इस बार किसे सीएम की कुर्सी पर बिठाती है, किसे सत्ता से बेदखल करती है। कैमरा पर्सन इमरान हैदर के साथ मैं अंकित तिवारी, Limra News, लखनऊ।